क्रियाकलाप आठ। एक क्वथन नली में लेड नाइट्रेट की थोड़ी मात्रा लीजिए। परख नली होल्डर से क्वथन नली को पकड़कर ज्वाला के ऊपर रखकर गर्म कीजिए। आपने क्या देखा? यदि कोई परिवर्तन हुआ है तो उसे नोट कीजिए। आप देखेंगे कि भूरे रंग की नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। यह अभिक्रिया इस प्रकार होती है। Twice PbNO3 whole twice is equal to twice PbO plus 4NO2 plus O2 समीकरण 35। इस अभिक्रिया में अभिकारक के विघटन के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होती है। जिन अभिक्रियाओं में ऊष्मा अवशोषित होती है, उन्हें ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं।
जब लेड नाइट्रेट को गर्म किया जाता है, तब वह अलग-अलग घटकों में विघटित हो जाता है। एक शुष्क क्वथन नली में थोड़ा सा लेड नाइट्रेट लें। अब इसे बर्नर की सहायता से गर्म करें। भूरे रंग की गैस निकलती हुई दिखाई देती है तथा पीले रंग का ठोस पदार्थ परख नली में बच जाता है। भूरे रंग की गैस नाइट्रोजन डाइऑक्साइड तथा पीला पदार्थ लेड ऑक्साइड होता है। वह गैस जो जलती हुई तीली को तेजी से जलाती है, ऑक्सीजन गैस है।
इसे भी करें। एक परख नली में दो ग्राम बेरियम हाइड्रोक्साइड तथा एक ग्राम अमोनियम क्लोराइड लेकर कांच की छड़ से मिलाइए। अपनी उंगलियों से परख नली के निचले सिरे को छुएँ। क्या आपने तापमान में परिवर्तन महसूस किया? यह अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है या ऊष्माशोषी?